आज हम लोग RBI JE का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ठीक है, पहले इंस्ट्रक्शन पढ़ लेते हैं जो दिया गया है, और हम लोग आज फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a scalar quantity. Scalar quantity होता है जिसमें ओनली मैग्नीट्यूड होता है, ठीक है, उसमें डायरेक्शन नहीं होता है, तो एनर्जी है। One mega pascal equal to one mega pascal equal to one newton per M M square. ठीक है, the centre of gravity of a quadrant of a circle lies along the central gravity radius r, a distance of, answer होगा आपका four R by three pi. ठीक है, the ratio of moment of inertia of rectangle to that of triangle having same base and height about their base. Base के लो निकालना है, B H cube by three, ये रेक्टेंगल के लिए होता है, और ट्रायंगल के लिए B H B H cube by twelve, ये ट्रायंगल के लिए होता है। इसका रेशियो अब क्या होगा, दोनों को डिवाइड करना है, तो बी एच क्यूब पहले होगा रेक्टेंगल का पूछा है, तो B H cube by twelve और B H cube by twelve और B H cube by three, और ये ऊपर चला जाएगा twelve into B H cube by, तो थ्री से फोर कट जाएगा और बी एच से बी एच कट जाएगा। ठीक है, तो ट्वेल्व थ्री थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग फिर से, पांचवा क्वेश्चन होगा। पांचवा क्वेश्चन क्या है, when a beam loaded transversely the maximum bending compression stress developed. अगर ये तो कोई लिखा नहीं है लेकिन हम लोग इसको एज्यूम करेंगे सिंपली सपोर्टेड बीम है। ठीक है, और सिंपली सपोर्टेड बीम में ऊपर क्या होता है कंप्रेशन और नीचे क्या होता है टेंशन। ठीक है, तो हम लोग इस सिंपली सपोर्टेड बीम को अगर कर्व के फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है, तो बीच में क्या होगा न्यूट्रल एक्सिस, और ऊपर क्या होगा, ऊपर होगा आपका कंप्रेशन और नीचे क्या होगा टेंशन। तो लिखा है when a beam is loaded transversely maximum bending compression developed at top fibre. ठीक है, कंप्रेशन टॉप होता है न्यूट्रल एक्सिस से, ये न्यूट्रल एक्सिस है, और उसके ऊपर क्या होगा कंप्रेशन सी और नीचे क्या होगा टी टेंशन। ठीक है, अगला, और सी बराबर कंप्रेशन और टी बराबर टेंशन।
ठीक है, अगला question, a simply supported beam carry two equal load concentrated W at distance L by three from either support, maximum bending moment in beam कितना होगा, मैक्सिमम बेंडिंग कितना होगा अगर सिंपली सपोर्टेड बीम में कॉन्सेंट्रेटेड लोडेड है तो एल बाई थ्री और L by three both support से, और टू इक्वल कॉन्सेंट्रेटेड लोड है और एल बाई थ्री डिस्टेंस पे है, L by three distance left और L by three distance right, और जो रेस्ट बचेगा वो भी कितना होगा एल बाई थ्री। ठीक है, तो इसका आंसर होगा, इसका आंसर होगा W L by three. Next question, a cantilever beam having moment of inertia I, modulus of elasticity E, length L carry uniformly distributed load W per unit run over entire span. Deflection पूछा है, डिफ्लेक्शन क्या होता है कैंटिलीवर केस में, W L cube by three E I. अगर वही स्लोप पूछता थीटा, स्लोप पूछता थीटा तो W L square by two E I, और डिफ्लेक्शन अभी एक डिग्री ज़्यादा होता है किसी भी केस में हो। ठीक है, next question, maximum stress induce in staff, numerical question है। सिग्मा बराबर three by two tau average होता है, टाउ एवरेज। ठीक है, ये सॉलिड शाफ्ट एक सौ पच्चीस M M in diameter transmit एक सौ बीस kilo watt at sixty R P M, the mean torque to maximum shaft is subjected to approximately. अगर हम लोग इसका फॉर्मूला देखेंगे तो क्या होता है, tau by tau by R और G theta by tau by R T by J और G theta by G theta by L. ठीक है, इससे सॉल्व हो जाएगा क्वेश्चन ये। Rectangular bar is subjected to an axial tension load producing a producing a theta oblique plane P by two sine two theta, P by two sine theta, P by two sine two theta. ठीक है, अगला क्वेश्चन हम देखेंगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन, ग्यारह number question, the force shear force diagram of cantilever beam carrying UDL per unit load. UDL है, यूडीएल है तो क्या होगा, शेयर फोर्स पूछा है तो ट्रायंगल हो जाएगा, Shear force UDL concentrated load के लिए है, ठीक है। ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लिए, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड के लिए होगा तो ये राइट एंगल ट्रायंगल हो जाएगा, ठीक है। ये ट्रायंगल होगा आपका कंसंट्रेटेड लोड होगा, लेकिन इस क्वेश्चन में है यूडीएल के लिए, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका C. When two equal like principal stresses P1 and P2, then ratio of radius of Mohr circle will be Mohr's equal to P1, P1 और P2 में रेडियस ऑफ मोहर सर्कल कितना होगा? When two equal like principal stresses P1 and P2 acts, then radius of Mohr circle will be, radius of Mohr circle कितना होगा? When two equal, equal unequal, sorry sorry, when two unequal principal, principal, when two unequal like principal stresses P1 and P2 acts, then radius of Mohr circle will be P1 plus P2 by 2, ठीक है। अगला क्वेश्चन तेरह number, for a column of actual length L whose both end fix, crippling load equal to क्या होगा? क्रिपलिंग लोड, क्रिपलिंग लोड होता है P equal to pi square E I, pi square E I by L effective का स्क्वायर। इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में बोथ एंड फिक्स है तो एल बराबर क्या होगा? एल इफेक्टिव बराबर L by two, L by two. और अब इस फार्मूला में रखिए pi square E I by L effective का स्क्वायर में, जहाँ एल इफेक्टिव इक्वल टू क्या रखना है, एल बाई टू, तो P equal to pi square E I by L by two का होल स्क्वायर, होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, L square by four, four हो जाएगा, तो ये क्या ऊपर चला जाएगा फोर, तो four pi square E I by L square.
बी आंसर हो जाएगा आपका। ठीक है, अगला क्वेश्चन चौदह number, if a stable simply supported beam has a rolled support on end then other end will be, simply supported roll है तो अदर एंड क्या होगा, हिंज होगा। ठीक है, अदर एंड क्या होगा, हिंज होगा। पंद्रह number question, the ratio of average shear stress to maximum shear stress equal to two by three, two by three, two by three. ठीक है, अगला क्वेश्चन और टाउ मैक्स सोलह number question, if a what will be the relation between E Young's modulus, K bulk modulus and mu Poisson ratio. तो ई इक्वल टू रिलेशन क्या होता है, E equal to two G, two G one minus one plus mu equal to two G one plus mu और E equal to three K bracket में वन माइनस टू म्यू। और इस क्वेश्चन का आंसर होगा E equal to K equal to बराबर zero. If a shaft diameter D length L has been loaded axially, the ratio change in diameter to original dimension will be, ये कौन सा होता है रेशियो किसका, change in dimension original dimension क्या होता है, लेटरल स्ट्रेन, लेटरल स्ट्रेन। ठीक है, और हम लोग अब सत्रह नंबर क्वेश्चन देखेंगे। The bending moment for a certain position of beam is constant, for that portion shear force will be, bending moment certain portion of beam constant for that position shear force, bending moment क्या है, कांस्टेंट है, तो shear force, shear force और बेंडिंग मोमेंट किसी बीम में कांस्टेंट है तो shear force क्या होगा, जीरो होगा। ओके, अब हम लोग 19 नंबर क्वेश्चन देखेंगे। The area under shear stress strain curve relation, the area under stress strain curve relation क्या है, energy per unit cause. The plastic section modulus for a rectangular section width B and depth D. Plastic section modulus, plastic section modulus of rectangular depth D, तो क्या होता है, B D B D square by six section modulus होता है। बी डी स्क्वायर, स्क्वायर के लिए कितना हो जाएगा, बी और डी इक्वल हो जाएगा, तो बी डी बी और बराबर डी हो जाएगा, माने बी और डी इक्वल हो जाएगा, तो बी बी का क्यूब बाई सिक्स या डी का क्यूब बाई सिक्स, ठीक है। स्क्वायर के लिए बी क्यूब बाई सिक्स। अगला, a loose uniform sand with loaded with rounded grain has effective grain size of 0.5. The coefficient of permeability of sand, coefficient of permeability कितना हो जाएगा, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, वन अपॉन के होता है। In a saturated soil deposit having density of 22 kilonewton per meter cube, the effective normal stress on horizontal plane at 5 meter depth will be, आपका effective normal stress on horizontal plane निकालना है इसको फार्मूला से। अगला question, net ultimate bearing capacity of soil is 25 ton per metre square and density 1.7 ton metre cube. The safe bearing capacity 1 metre below the surface taken as a saturate clay layer with single drainage takes 4 years certain 50% degree consolidation if the clay layer है double 50%. A soil sample having void ratio E का वैल्यू दिया कितना है 0.5 और पोरोसिटी कितना होगा, पोरोसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, porosity eta equal to E by E by one plus E, तो ई का value zero point five upon one plus zero point five, zero point five solve करने पर कितना होगा, thirty, zero point three three, zero point three three. लेकिन परसेंटेज में है तो हम लोग क्या करेंगे, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो परसेंटेज में आ जाएगा, और परसेंटेज में आएगा तो कितना हो जाएगा, zero point three three into hundred equal to thirty, thirty three percent. अगला question, the effect, the efficiency of pile group, efficiency of pile group is always less than hundred percent, always more than hundred percent, may be or less than hundred percent or more than hundred percent. Two footing, one circular and other square, are found on surface of purely cohesionless soil. The diameter of circular footing is same as the side of footing square. The ratio of their ultimate capacity four by three. A saturate के लेयर, लेयर अच्छा अगला क्वेश्चन, वाइल हाँ flowing correction, correction standard penetration value किसके लिए होता है, डायलेसेंसी के लिए, ground water, observe pressure, all of this, ठीक है। Soil has liquid limit forty percent, L L equal to forty percent. Plasticity index, plasticity index twenty percent. I P का वैल्यू, I P, I P का वैल्यू ट्वेंटी परसेंट। प्लास्टिक लिमिट पूछा है तो प्लास्टिसिटी इंडेक्स इक्वल टू क्या होता है, liquid limit minus plastic limit. Plasticity index दिया है twenty percent equal to liquid limit forty percent minus plastic limit. Plastic limit कितना हो जाएगा, चालीस में से बीस जाएगा, बीस, बीस परसेंट। ओके, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है, the behaviour of sand mass to cause liquefaction during the earthquake largely depends upon member of stress cycle, angle of internal friction of sand, इसी पर डिपेंड करता है। Swelling nature of black cotton soil primarily due to presence of montmorillonite. Local shear failure, if phi angle of internal friction then local shear, local shear failure के लिए थीटा का वैल्यू लेस देन ट्वेंटी एट होता है, ठीक है।
For a soil having angle of shearing resistance is thirty thirty degree, coefficient of earth pressure equal to, अगर कोफिशिएंट ऑफ अर्थ प्रेशर पूछा है, सी ए इक्वल टू क्या आता है, one K K A equal to one minus sine phi by one plus sine phi, one plus sine phi, तो zero point three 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 आएगा, तो वन बाई थ्री। अगला question, relative density of soil is determined by, relative density cohesion less के लिए होता है, रिलेटिव डेंसिटी या डिग्री ऑफ डेंसिटी बोलते हैं, सैंड के लिए होता है। For fully saturated soil degree of saturation equal to, saturate के लिए डिग्री ऑफ सैचुरेशन वन होता है, हंड्रेड परसेंट मान के लिए चलते हैं। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखेंगे अब हम लोग। ड्राई डेंसिटी के लिए कितना हो जाएगा, जीरो, ठीक है। If a particular size of particle is missing of soil then it term as, और पार्टिकल साइज मिसिंग है तो कौन सा होगा, पार्टिकल साइज मिसिंग है तो वो गैप ग्रेडेड सॉइल होगा, ठीक है। A silty soil of high compressibility is represented by a symbol, silty के लिए एस एम, सिल्टी के लिए होता है एम और हाई के लिए एच, तो सिल्टी के लिए हो जाएगा एम और हाई के लिए एच, तो एम पहले आ जाएगा एच बाद में, तो एम एच हो जाएगा आंसर आपका। अगला, compaction is a process of, compaction किसका प्रोसेस है, arrangement of particles by dynamic pressure, static pressure और replacement by air, change in water without volume, D answer होगा। The force of attraction between the individual particles of soil which keeps the soil particle bounded together is called, उसको बोलते हैं फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, कॉम्पैक्शन बोलते हैं। बाउंडेड टुगेदर है इंडिविजुअल पार्टिकल के लिए, वो क्या हो जाएगा, कोहेजन हो जाएगा। कोहेजन के चलते होता है, दोनों पार्टिकल एक जैसे सटते हैं। डायमेंशन पूछा है, dimensional formula coefficient of permeability के लिए, तो dimensional permeability M metre centimetre per second, M L minus M T minus one. Angle of friction for purely cohesive soil, purely cohesive soil के लिए जीरो होता है angle of internal friction. A plate load test is perform to determine, plate load test किसके लिए यूज किया जाता है? तो प्लेट लोड टेस्ट किसके लिए यूज होता है आप बताइए। प्लेट लोड टेस्ट दोनों के लिए होता है, बीयरिंग कैपेसिटी और सेटलमेंट के लिए। Along a phreatic line the earthen dam, along the phreatic line earthen dam, along a phreatic line pressure is greater than atmospheric pressure. Okay, the permeability of soil varies with permeability के, परमिबिलिटी का फॉर्मूला होता है permeability K equal to C D square E cube by one plus E into gamma by mu. यहाँ फार्मूला से हम लोग इस क्वेश्चन को इजीली सॉल्व करते हैं। बी आंसर होगा as the square of grain. D क्या है, ग्रेन साइज है, तो स्क्वायर का प्रोपोर्शनल है। Metacentric height is the distance between, metacentric height किसके बीच का होता है? Metacentric height, metacentric height the distance between centre of floating body and metacentre. Reynolds number, inertia force to viscous force, inertia force to gravity force. Froude number, Froude number होता है ग्रेविटी फ्रॉड है, इसे याद कर सकते हैं। अगला question, hydraulic gradient line represents the sum of, hydraulic gradient line is the sum of, Hydraulic gradient line represents the sum of datum head and pressure head. Separation of boundary layer takes place in case of separation of boundary layer takes in the place of positive pressure gradient separation होता है। When a liquid flow carry pipe diameter D and average velocity V, head loss HF in a pipe length L and friction factor F is given by HF equal to 4 F L V square by 2 G D. SSC में बी में अब हो जाएगा। Pitot tube, pitot tube is a device use to measure velocity. Pitot tube velocity के लिए यूज होता है। Pitot tube, pitot velocity. Velocity component X and Y direction of stress in a rectangular channel. Rectangular channel में क्या होता है? D equal to one by two specific energy. Hydraulic depth of triangular channel and side slope V H ratio V Z ratio 1, the depth of flow D equal to, triangular के लिए पूछा है, D equal to Y by two under root two Y equal to Y by two, D equal to Y by under root two. In a hydraulic jump separate supercritical depth and subcritical depth are 1 और 1.5 respectively. The loss of energy in hydraulic jump in rectangular channel, numerical question है। In case of steady jump the range of Froude number, steady case में फ्रॉड नंबर का रेंज कितना होता है? 4.5 से 9.0 तक होता है, ठीक है। इनफिल्ट्रेशन कैपेसिटी, इनफिल्ट्रेशन कैपेसिटी किसका है?
Infiltration capacity change in both time and location. एक current meter is to measure, current meter किसके लिए यूज होता है? Current meter is use to measure discharge. An ideal fluid किसको बोलते हैं? आइडियल, आइडियल फ्लूइड किसको बोलते हैं? जो फ्रिक्शनलेस हो और इनकम्प्रेसिबल हो, वो आइडियल फ्लूइड होता है। Frictionless and incompressible, frictionless and incompressible. The horse power transmitted through the pipe is maximum when the ratio of loss of head friction to head supplied 1 by 2. For laminar flow of circular pipe, Darcy friction factor equal to, laminar flow को सर्कुलर के लिए होता है 64 by R E, R बराबर क्या होता है? Reynolds number. Which of the scale is largest? Largest क्या होगा? जब नोमिनेटर क्या हो जाएगा? ज़्यादा हो जाएगा, वो लार्जेस्ट होगा। हम लोग जानते हैं क्या कि एक सेंटीमीटर में, एक सेंटीमीटर में टेन एम एम होता है, एक सेंटीमीटर में टेन एम एम। तो ये वन सेंटीमीटर को क्या लिख सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा? वन अपॉन पचास है तो पाँच हज़ार हो जाएगा। ये वन एम एम है तो ये बीस हज़ार हो जाएगा। ये वन अपॉन चार हज़ार है, ये वन अपॉन ट्वेंटी थाउजेंड है, तो लार्जेस्ट कौन हैगा? वन बाई ट्वेंटी, ये तो ट्वेंटी यार। A well condition triangle should not having greater than, एक वेल कंडीशन ट्रायंगल में, एक वेल कंडीशन ट्रायंगल में ये जो लिखे अभी नहीं नहीं, a well condition triangle should not more than, well condition triangle में 30 से तो कम नहीं होना चाहिए, 30 डिग्री से कम नहीं होना चाहिए और 120 डिग्री से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इस क्वेश्चन में क्या था? 120 से ज़्यादा, तो आंसर सी हो जाएगा। ठीक है, अगला, the sum of major interior angle of close traverse shall N two N N two N two N by four two N minus four by sixteen, common formula है, और दो कॉमन ले लेंगे तो कितना हो जाएगा N minus two into one eighty, ठीक है। Compare to applied thirty metre long chain, slope equal to thirty into cos alpha minus one. Correction applied thirty metre chain के लिए क्या होता है, thirty into cos minus cos alpha minus one. The reading of height of instrument method levelling compare to rise and fall method. Height of instrument method of levelling as compare to rise method more accurate. Which of the following weirs is not classified on the basis of shape of opening? Weir classified नहीं है, ogee shaped weir. Equipotential line represents, equipotential line represents, equipotential line किसको रिप्रेजेंट करता है? Constant value of velocity potential. अगला क्वेश्चन होगा 68। The reading of a differential manometer containing mercury specific gravity 13.6 is 20 if mercury is replaced by water. For an element subjected to pure stress tau and maximum principal stress equal to, for element subjected to pure stress tau maximum principal stress equal to कितना हो जाएगा? A torsion test gives the shear modulus of separation as 12 into 10 to the power 4 Newton per mm square. When the same sample is subjected to tensile test, the elastic modulus कितना हो जाएगा? न्यूमेरिकल वैल्यू क्वेश्चन है। A body having weight a thin cylindrical vessel, the ratio of circumference to longitudinal stress 1, सही हो जाएगा। A material is referred to perfectly rigid, the modulus of elasticity is infinite. Material of perfectly rigid, अगर परफेक्टली रिजिड है तो उसका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या होगा?
इन्फिनाइट होता है, ठीक है। अगर वही प्लास्टिक्स के लिए पूछता, परफेक्टली प्लास्टिक के लिए, तो उसका मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी कितना होगा, जीरो होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे 73। A uniform bar L, cross section area A, material density D rho is subjected to vary vertically from one end axially range axially elongation of bar delta equal to gamma L square by 2E. A body having weight 200 Newton is placed on a rough horizontal plane with a coefficient of friction between the body and horizontal plane is 0.3. Horizontal force required to just slide the body plane. Numerical question है। A body fall from rest, find the velocity of body at instant it has fallen through a height h meter. A body fall from rest, find velocity of the body at an instant height through under root 2gh. A soil sample having a specific gravity, specific gravity G equal to 2.65 and has void ratio 0. E equal to 0.8. The water content of percentage required saturation. Saturate soil, saturate soil लिखा है मतलब इसका वैल्यू, इसका वैल्यू कितना है, 1 है या 100 मान सकते हैं। इसका हम जानते हैं फार्मूला, सहवाग का फार्मूला याद है आप लोग का, S equal to W G. S दिया हुआ है, ई दिया हुआ है, जी दिया हुआ है, वाटर कंटेंट डब्ल्यू पूछा है तो डब्ल्यू निकाल लीजिए। क्या आप निकाल सकते हैं इसको? अगर आप निकाल सकते हैं इसको कमेंट में दीजिए please. The discharge velocity of soil is 80 into ten to the power minus seven meter per second. The void ratio 0.4. Its seepage velocity. Surge tank is used to surge tank, S U R G E, surge tanks to grade water hammer.
Dimensional of surface tension, surface tension sigma equal to force per unit length. Surface tension force per unit length. Force का डायमेंशन कितना होता है, M L T minus two, और लेंथ का एल, तो एल से एल कट जाएगा तो कितना बच जाएगा, M L M sorry M M T minus two, answer D. Kinematic transition curve is introduced to gradual change of gradient. Transition curve gradient change होता है, ठीक है। Axis about which telescope and the vertical circle of theodolite rotate in vertical plane, उसको बोलते हैं trunnion axis. In case of levelling the back side is, in case of levelling the back side is the first staff reading taken after the sitting setting of instrument. For a tachometer additive, additive additive कितना होता है, जीरो और multiply hundred. Observe obstacle into ranging but not chaining. Obstacle तो रेंजिंग में है लेकिन चेनिंग में नहीं है। ऑब्स्टेकल टू रेंजिंग हिल हो जाएगा। ऑब्स्टेकल रेंजिंग तो है लेकिन चेनिंग नहीं है। रेंज मतलब क्या, आप सोचिए कि पहाड़ है उसको देख सकते हैं लेकिन उस पर क्या चेनिंग कर सकते हैं, नहीं, यही क्वेश्चन में है। Okay, cross hair in survey surveying telescope, cross hair in a surveying telescope in the front of eyepiece. Cross hair surveying telescope cross hair eyepiece के पास में होता है। A series of closely spaced contour represents a series of closely separated, अगर समझ लीजिए कि पास हो जाए, क्लोजली स्पेस हो जाए कंटूर, तो वो क्या रिप्रेजेंट करेगा, वो स्टीप स्लोप रिप्रेजेंट करे, रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। The process of turning the telescope about vertical axis in horizontal plane, horizontal plane में उसका टर्निंग उसको स्विंगिंग बोलते हैं, ठीक है।
To determine the length of bridge propose to build across width river, the survey method twice tachometry. Tachometry से क्या करेंगे हम लोग, रेंजिंग से पत, रेंजिंग खाली करना पड़ता है, ब्रिज हो गया, ठीक है। Mean sea level at any place is observe datum of hourly tide high observe in a period nearly 20 साल, 19 साल लेते हैं, लेकिन इस क्वेश्चन में अप्रॉक्स कौन सा ऑप्शन है, 20 है। Shift of curve, shift S H I F T, shift of curve equal to L square by twenty four R. और ये क्वेश्चन इस बार, ये क्वेश्चन इस SSC JE 2022 में मेरे ही शिफ्ट में पूछा था क्वेश्चन ये, ठीक है। Which of the following method plane table surveying is use locate the position of an inaccessible point, माने इनएसेसिबल है, वहाँ पहुँच नहीं सकते हैं, उसमें कौन सा मेथड यूज करेंगे, in A double C E double S I B L E, inaccessible है तो उसमें कौन सा मेथड यूज करेंगे आपका inaccessible intersection, I N T R E R E S C T I O intersection, ठीक है। इनएसेसिबल है, इनएसेसिबल है तो यहाँ लिखा है इन इंटरसेक्शन, ये लिखा जा सही से भाई, ठीक है। 96, if the diameter of long column is measured by 20% percentage of Euler buckling कितना हो जाएगा, साफ तो है ही नहीं, ये भी न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ गया। 25 kilo newton point load act surface of infinite elastic medium, the vertical pressure intensity in kilo newton. Negative skin friction is considered when the pile is considered through an negative skin friction कब होगा, डेंस फाइन सैंड के लिए, न्यूमेरिकल है भी। Water stored of reservoir below minimum pool level equal to dead surge charge storage. उधर पूछा था क्वेश्चन में सर्ज टाइम, इसलिए दो गुना दो टाइम इस, इस एग्जाम में दो बार पूछ दिया क्वेश्चन, ठीक है। Thank you for watching, please subscribe my channel, please subscribe my channel. Thank you for watching, please subscribe my channel. आप लोगों की कृपा है।